अब कुटा जो है कुटा कुटा और आपकी लड़ाई हो जाए कुटा जादा काटेगा ना प्राब्लम हो जाए कि हम काटेंगे कुटा मारने में हमें मार सकता है काट सकता है चीर फाड सकता है कुटा जो है रेस में भी जीत जाएगा ठीक है अचा लेकिन आपके पास पता है कि अगर कुटा की सड़क पे आ रहा है ना आप सिर्फ ये करें तो कुटा क्या करेगा भाग जाएगा क्यों भई कुटे को पता है ये जो तुम पत्थर मार रहा है ये मुझे मारने नहीं आते इमेजन करें अगर कुटे को पता होता पत्थर कैसे मारने कितना खुखार होता कुटा कुटा भागता हो आ रहा है पत्थर लेके आ रहा है भौग मिरा, दान दिखा रहा और पत्थर भी मार रहा है कितना अजीब होता, कितना खौफनाक मनजर होता कि जी कुटा पीछे पढ़ गया, पत्थर भी मारे है मुझे अगर कुटा को पता होता कि सोटी उठा के मारी कैसे जाती है कुटा भाग रहा हाथ में उसने नंचक्स पकड़े हैं, खुच-खुच-खुच करता लड़ता है तो ये अकल आल्ला ताला ने जानवरों को नहीं दी और ये जिन्नों के पास भी अकल नहीं है तो असल में नहीं नहीं इनसÁं अशफल मखलुकात हैं, वो इन सीजों का इस्तमाल जानता है इनसान टूल्स के शाथ काम कर लिता है निसान को टूल्स बनाने आते हैं कोई use इकाम कर नहीं हमें अड़ना नहीं पार्बा ने हम आननी आता है लेकिन आमने गाड़ी बना लिए जो तेस ट्रावल कर लेती है हम बैसे बड़े कमजोर हैं लेकिन हम लोग बॉड़ी आर्मर पहन सकते हैं जो कि हमारी बॉड़ी को स्ट्रॉंग कर सकता है गोली भी लगे तो गोली कुछ नहीं कहती जिसरा दाओद लिएसलाम को अलब ताला ने बताया कि चेंड मेल कैसे बनाना है बॉड़ी आर्मर कैसे बनाना है और आपको पता है तमाम जानवर इंसान से डरते हैं इंक्लूडिंग जिन्स तो आप जिनों से बराए मेरबानी मट दरें वो अलरेड़ी आपसे डर रहे हैं वो किसी लेक्चर हॉल में अभी जिन्ने कठे हो होंगे और वहां पर लेक्चर हो रहा होगा Men and Black Magic उनका भी कोई speaker होगा राजा सो एंड सो होगा कोई राजा वहां पर भी कोई कराची से speaker इंपोर्ट होगा होगा अधर भी कोई लाहर से आगा और गेंगे जिनों डरो इंसानों से डरो इंसान तुमें खा जाएंगे इंसानों के पास ना जाना खुदा का वास्ता है इंसानों से बंगामत करना इंसान बड़े जालिम होते हैं बड़े खतरनाक होते हैं, मार जाते हैं, ये कर जाते हैं, तो वाकिय में आपको बता हूँ, जिन हमसे डरते हैं, तो आपको डरने की ज़रोथ नहीं है, तो इसलिए पहली बात ये समझ लें, अचा, स्लाइट पर गिलाएःगे, चिंभाब ये करते हैं, ऐजका, मैजक मैजक पर वाजाएँ, मैजक की दो टाइपस हैं, जो हमें नजराती है, एक मैजक है, जो के असली मैजक है, और एक है नकली मैजक, नकली magic मैं कहा रहा हूँ, optical illusions को लेकिन जिस तरह ये चीज हो नो और आपने घाइब कर दी और आपने बाजुव में डाल दी तो ये क्या है, ये tricks है ट्रिक्स की बात मैं नहीं कहा रहा हूँ, ये magic जो है, ये optical illusions होते है ये आँखों के उसको कहते है, slight of hand बच्चों के साथ हम अक्सर मिजाग करते थे कि ओपर रुमाल रखा और चीज गायब कर दी और फिर का देखो चलागे गायब हो गया तो ये मैजिक की बात नहीं कर रहा है मैजिस मैजिक की बात कर रहा हूं ये वो है जो कि इनसानों को हर्ट कर सकता है हम कर सकता है mates Rhodes कर सकता है और इस मैजिक की दलील जो है वो आपको रुरान मجीद से मिलेगी सब से पहले जो सूर improve और वो बेक्रा में ये वियू शौ्टा पहुतल रहा है मा तत्लो शुतानो अला मुलकि सुलिमान मा कफरा सुलिमान اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ سیدنا سلمان کے زمانے میں جو شیعتین نے میجک پھلایا جو حارود معروض سے سیکھا تھا یعنی بقیدہ بات ہو رہی ہے کہ لوگوں کو میجک سکھایا گیا کیوں کہ ہزبنڈ وائف کی بیچ میں سپلٹ کیا جائے یہ کوئی آپٹیکل الیلوزن نہیں ہے واقعہ تن ہزبنڈ وائف سپلٹ ہو گئے یہ میجک کا ایک اثر ہے ہزبنڈ وائف کو سپریٹ کرنا اور اس کی دوسری چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں بخاری اور مسلم میں آپ نے فرمایا سیونڈ ڈیڈلی سنس کے بارے میں سب سے بڑے گناہ کون سے ہیں آپ نے ان میں سے ایک فرمایا میجک نمبر ٹو پہ ڈالا شرک کے بعد سہر جادو کرنا اور جادو کی سزا فقہا کے نزدیک اس کی سزا جو ہے وہ قتل ہے کہ جادو کر کو قتل کر دیا جائے تو یہ ٹرکس کرنے والا کو یہ نو کال گھر کے جا کے بچے کو پکڑ کے آپ کہیں کہ تم واجباً کتل ہو کیونکہ ایسی بچارہ ٹرکس کر رہا ہے میں کہہ رہا ہوں بقاعدہ جادو کرنے والا next video is come soon like, share and subscribe